हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B A B S C third year real analysis exercise 2.1 improper integral. Exercise 2.1 के अंदर हम एक क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। तो क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास क्या है, test the improper integral for convergence and evaluate the integral if it converges. हमें चेक करना है कि जो improper integral हमें दिया गया है वो कन्वर्ज करता है या डाइवर्ज करता है। अगर कन्वर्ज करता है तो हमें उसकी लिमिट फाइंड करनी पड़ेगी कि किस पॉइंट को कन्वर्ज करता है। ठीक है जी, ये हमारे पास क्वेश्चन है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे हमें कहीं पर भी इन्फिनिटी दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है, तो इन्फिनिटी का केस तो यहाँ पे है नहीं। अब बात करते हैं जीरो पॉइंट पे। अगर यहाँ पे जीरो पुट करता हूँ मैं तो वन बाई जीरो क्या बनता है जी, infinity not defined. Two put करते हैं यहाँ पे इसके अंदर, टू माइनस टू क्या बनेगा जी, जीरो। ये भी क्या हुआ, वन बाई जीरो इन्फिनिटी। तो दोनों पॉइंट हमारे पास क्या है, पॉइंट ऑफ इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी। ठीक है जी, हमारे पास क्या है, दोनों के दोनों जो जीरो है और जो दो है, ये दोनों लिमिट हमारे पास क्या है, इनफाइनाइट के पॉइंट हमारे पास, पॉइंट ऑफ इन्फिनिटी। ठीक है जी, here both the points 0 and 2 are points of infinity. ठीक है जी, ये हमारे पास दोनों के दोनों क्या है, पॉइंट्स ऑफ इन्फिनिटी है, राइट। पॉइंट्स ऑफ इन्फिनिटी हैं तो क्या करेंगे, इस integral को हम ब्रेक करेंगे किसी एक ऐसे पॉइंट पे जहां पर इन्फिनिटी ना बनता हो। ठीक है जी, लेट्स से 1 ऑन 0 से 2, इसके बीच में हमने एक इंटरवल ले लिया। ठीक है जी, नाउ अब जो हमारे पास integral है 0 से 2 d x upon x two minus के एक्स, इसको हम लिख सकते हैं 0 से 1 d x upon x into two minus x plus, अब 1 से 2 जाएंगे d x upon x into two minus x. ठीक है जी, हमें जाना है 0 से 2 तक, तो हम क्या करते हैं, बीच में एक स्टॉप ले लेते हैं, एक ब्रेक ले लेते हैं कि हम पहले 0 से 1 जाएंगे फिर 1 से 2 जाएंगे। ठीक है जी, ऐसा काम होगा। ओके, अब हमें इस integral को सोल्व करना है। इस integral के अंदर हमारे पास ये लिमिट पुट करने पे नॉट डिफाइंड बनता है, यहाँ पर ये लिमिट पुट करने पे नॉट डिफाइंड बनता है। ठीक है जी, तो इस केस के अंदर हम क्या करने वाले हैं, इस केस के अंदर लिमिट अब epsilon 1 tends to 0 positive, ठीक है, अब epsilon 1 tends to 0 positive, क्योंकि हमारे पास अब 0 है तो इसके प्लेस पे क्या आएगा, 0 प्लस एप्सिलॉन 1। ठीक है, फार्मूला क्या होता है यहाँ पे, अगर लोअर लिमिट पे क्या बनता है, पॉइंट ऑफ इन्फिनिटी बनता है, तो वहां पे हम लिखते हैं ए प्लस एप्सिलॉन। तो ए की वैल्यू क्या है, 0 है, ये वाली 0, ठीक है जी, प्लस एप्सिलॉन 1। ठीक है, हमने इसको एप्सिलॉन 1 नाम दिया।
तो डी एक्स ऊपर वन आएगा अपॉन में x into two minus x plus same काम यहाँ पे करेंगे लिमिट। अब साइलन वन हम यूज कर चुके हैं तो यहाँ पे यूज करेंगे epsilon two tends to zero positive, और लिमिट हमारे पास क्या बनेगी one two two minus epsilon two. यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, अगर अपर लिमिट हमारे पास क्या बनाती है जी, पॉइंट ऑफ इन्फिनिटी बनाते हैं, तो उस केस में हम बी में से अपर लिमिट में से एप्सिलॉन को माइनस करते हैं, ठीक है। अब ये हमारे पास integral बन चुका है, अब हमें इसको सोल्व आउट करना है, ठीक है। इसको हम पार्शियल फ्रैक्शन सोल्व आउट कर सकते हैं, हाँ जी कर सकते हैं। अगर पार्शियल फ्रैक्शन नहीं आते हैं तो आप सीख लीजिए, integral है, ट्वेल्थ क्लास के अंदर आपने सीखा भी होगा, ठीक है। तो वैसे देखो इसके अंदर यहाँ पे टू माइनस एक्स है, यहाँ पे एक्स है, तो ऊपर मैं क्या करूँ, टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, टू से डिवाइड कर दूँ, बट चलो इसको सोल्व आउट करते हैं पार्शियल फ्रैक्शन से। देखो आपको पार्शियल फ्रैक्शन भी क्लियर हो जाएंगे। अब जीरो प्लस एप्सिलॉन वन वन, ये हमारे पास हमने ले लिया एक एक्स, यहाँ से एक्स उठा लिया। अब यहाँ पे अगर मैं एक्स के प्लेस पे जीरो पुट करता हूँ तो ये क्या बनता जी, not defined. तो हमने एक्स यहाँ पे लिखा है तो एक्स को हाइड कर लो, जो बच गया जहाँ जहाँ एक्स दिखे वहाँ वहाँ जीरो पुट कर दो। तो टू माइनस जीरो क्या बनेगा जी, टू बनेगा, ऊपर वन है तो वन बाई टू। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा जी, वन बाई टू, ठीक है। फिर नेक्स्ट टू माइनस के एक्स, इसको ऐड किया तो यहाँ पे जीरो कैसे बनेगा ये, जब एक्स की वैल्यू क्या होगी, टू होगी, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, टू होगी तो जीरो बन जाएगा, तो टू यहाँ पुट कर दो तो ये बनेगा जी plus one by two d x, ठीक है। प्लस सेम काम हम यहाँ पे कर सकते हैं, ये हमारे पास एप्सिलॉन वन से टू माइनस एप्सिलॉन टू है, ठीक है जी। और लिमिट हमारे पास ये चल रही है, limit epsilon one tends to zero positive, same यहाँ पे limit epsilon two tends to zero positive, तो यहाँ पे हमारे पास वन से टू माइनस एप्सिलॉन टू, तो सेम ओपन हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा one by two upon x plus के one by two upon two minus x d x, ठीक है जी। हो गया इतना काम ओपन, ठीक है। नाउ इसके बाद इसको सोल्व आउट करना, वन बाई टू यहाँ पर, वन बाई टू यहाँ पर, one by two common, one by two यहाँ पर, वन बाई टू यहाँ पे, वन बाई टू कॉमन आ जाएगा, हाँ जी। तो वन बाई टू को क्या हम कंप्लीट कॉमन निकाल सकते हैं, यहाँ से भी कॉमन दिख रहा है, यहाँ से भी कॉमन दिख रहा है, तो वन बाई टू को बाहर कर दिया, अंदर आएगा limit epsilon one tends to zero positive, zero plus epsilon one two one, और ये बनेगा one upon x plus one upon two minus x d x plus limit epsilon two tends to zero positive, और ये बनेगा हमारे पास वन से two minus epsilon one upon x plus के one upon two minus x d x.
इतना काम हो गया हमारे पास। अब यहाँ से हमें लिमिट अब epsilon one tends to zero positive, ये तो हमारे पास एच डी जाएगा, ठीक है जी। इसके बाद जो हमारे पास ये integral है इसको हमें इवेलुएट करना है, मतलब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारे पास क्या बनता है, वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन log x होता है, हाँ जी, log x माइनस इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, log टू माइनस एक्स होगा, ठीक है जी। और x का कोएफिशिएंट कैसा है, नेगेटिव है, नेगेटिव से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास नेगेटिव आ जाएगा यहाँ पे, और मैंने पहले लिख दिया, ठीक है जी। इतना काम हो गया। और यहाँ पे हमारे पास लिमिट है ये अब वन से जीरो पॉजिटिव, और इसकी लिमिट क्या थी integral की, जीरो प्लस एप्सिलॉन वन से one plus limit epsilon two tends to zero positive, इसका भी सेम हमारे पास आएगा log x minus log two minus के एक्स, और ये लिमिट हमारे पास है वन से टू माइनस के एप्सिलॉन वन बाई टू। क्या इसको मैं log x upon two minus x लिख सकता हूँ? Log m minus log n क्या होता है, log m by n होता है, हाँ जी। Limit epsilon one tends to zero positive, इसको लिखेंगे log x upon two minus x, ठीक है। और इस पे जो लिमिट है वो हमारे पास जीरो प्लस एप्सिलॉन वन से one plus limit epsilon two tends to zero positive, और ये हमारे पास log x upon log, log x upon log नहीं, log x आएगा सिर्फ, ठीक है, एक ही log आएगा यहाँ पे, log x upon two minus के x, और लिमिट है two plus two minus epsilon two, ठीक है जी। हो गया इतना काम। नाउ इसको सोल्व आउट करते हैं, वन पुट करते हैं यहाँ पे अपर लिमिट वन अपॉन में टू माइनस वन वन बनेगा, तो log वन आएगा हमारे पास। log वन की वैल्यू क्या होती है जी, जीरो होती है, तो ठीक है। तो इसके अंदर लिख देते हैं हम यहाँ पे, चलो मैं पहले लिख, लिख देता हूँ यहाँ पे log वन, अपर लिमिट पुट की है, फिर हम पुट करेंगे यहाँ पे लोअर लिमिट। जब लोअर लिमिट पुट करेंगे तो साइन कैसे लगाएंगे, माइनस का, ठीक है जी। ओके, एक सेकंड, पहले इससे पहले ये भी लिख देते हैं limit epsilon one tends to zero positive, और ये हमारे पास log वन माइनस, अब जीरो प्लस एप्सिलॉन वन ये पुट करेंगे यहाँ पे, तो ये हमारे पास क्या बनेगा, एप्सिलॉन वन अपॉन यहाँ पे एप्सिलॉन पुट करेंगे तो ये बनेगा हमारे पास टू माइनस के epsilon one plus limit epsilon two tends to zero positive, और ये बनेगा हमारे पास log वन, log वन नहीं, log two minus epsilon one है, तो ये आएगा two minus epsilon one, epsilon two sorry, और नीचे टू है, माइनस के टू आएगा, तो माइनस टू से माइनस टू कैंसिल आउट हो गया, तो बचेगा क्या नीचे, एप्सिलॉन टू बचेगा, माइनस वन पुट करेंगे तो one upon one log one. ये हो गया सोल्व जितना। ओके, ये आपने नोट कर लिया होगा, मैं इसको इरेज कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ इसको।
तो हमारे पास वन बाई टू तो बाहर है, सबके कंप्लीट है। अब log वन की वैल्यू होती है जीरो, बचेगा हमारे पास ये। तो लिमिट क्या है, लिमिट epsilon one tends to zero positive minus के log epsilon one upon two minus के एप्सिलॉन वन, ठीक है जी, plus limit epsilon two tends to zero positive, ये भी हमारे पास क्या बनेगा, log two minus epsilon two upon epsilon two, और इसकी वैल्यू क्या होती है, log वन की वैल्यू जीरो, ठीक है, तो वन बाई टू। अब यहाँ पे हम पुट करेंगे इसको, एप्सिलॉन वन की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे हम, तो क्या बनेगा हमारे पास, two minus one, two minus zero, two बनेगा, ऊपर हमारे पास जीरो है तो जीरो बाई टू क्या होता है, जीरो, और लॉग जीरो नॉट डिफाइंड है, ठीक है जी। यहाँ पुट करेंगे हम जीरो को, टू माइनस जीरो टू बचेगा, upon zero, two by zero क्या होता है जी, इन्फिनिटी, और लॉग इन्फिनिटी की वैल्यू क्या होती है, इन्फिनिटी होती है। तो यहाँ से हमारे पास आंसर क्या आया, इन्फिनिटी, ठीक है जी। तो therefore given integral is divergent, ये डाइवर्जेंट हो गया है क्योंकि हमारे पास यहाँ से कोई फाइनाइट नंबर एग्जिस्ट नहीं हुआ, हमारे पास क्या है, इन्फिनिटी आया, इनफाइनाइट आया है, तो हमारे पास क्या बन जाएगा जी, ये डाइवर्जेंट, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर नेक्स्ट पार्ट करते हैं इसका, जल्दी कीजिए नोट इसे आप। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट हमारे पास, एक साइड में देख लेता हूँ कहीं वीडियो कंप्लीट आ रही नहीं आ रही, ठीक है। थोड़ा सा आपको वहाँ से कटा हुआ था, अब आपको दिख जाएगा वहाँ से, ठीक है जी। हमने क्या किया था, जस्ट लिमिट ही पुट की थी ऊपर, वो, वो तो आप ऐसे समझ गए होंगे। अब हमारे पास सेकंड पार्ट है जी, सेकंड पार्ट जीरो से two a d x upon x minus a का स्क्वायर, ठीक है, ये हमारे पास है। अब देखो यहाँ पे अगर हम x के प्लेस पे जीरो पुट करते हैं तो जीरो माइनस ए तो ए का स्क्वायर बनेगा, ये तो हमारे पास क्या जी, नॉट डिफाइंड नहीं बन रहा, इन्फिनिटी नहीं बन रहा। टू ए पुट करेंगे यहाँ पे, टू ए माइनस ए, ये भी ए बनेगा, ए का स्क्वायर होगा, ये भी हमारे पास नहीं बन रहा। तो हमारे पास यहाँ पे इन जो लिमिट है वो तो हमारे पास इन्फिनिटी नहीं बना रही, बट ये इंटीग्रेंड क्या है जी, इनफाइनाइट है, नॉट डिफाइंड है। तो किस पॉइंट पे नॉट डिफाइंड होगा ये? इस integral के बीच में कोई पॉइंट देख लो आप, किस पॉइंट पे होगा। तो इस integral के बीच में हमें एक पॉइंट नजर आ रहा है, वो पॉइंट क्या है, ए। अगर मैं यहाँ पे x के प्लेस पे a पुट कर दूं तो a माइनस ए क्या बन जाएगा, जीरो, और वन बाई जीरो क्या होगा जी, नॉट डिफाइंड। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इस integral को ना ब्रेक कर लेते हैं, जीरो से a d x upon x minus a का स्क्वायर प्लस ए से two a d x upon x minus a का स्क्वायर। ठीक है जी, इतना काम हो गया। अब हमारे पास जो ए पॉइंट है वो पॉइंट क्या है जी, point of infinite discontinuity. Here A is the point of infinity, sorry, और कंटिन्यूटी क्वेश्चन ज़्यादा हो गए ना तो दिमाग के अंदर वही चल रहा है, कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी। तो हमारे पास ये चीज़ है। तो देखो यहाँ से लिमिट अब epsilon one tends to zero positive, ठीक है जी। अब बात किसकी करते हैं, अपर लिमिट की। तो अपर लिमिट की बात करते हैं तो अपर लिमिट में से अब एप्सिलॉन वन को माइनस करेंगे तो ए माइनस के एप्सिलॉन वन, तो d x upon x minus a का स्क्वायर प्लस इसके लिए limit epsilon two tends to zero positive, और यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, ए प्लस जी एप्सिलॉन वन, तो a plus epsilon one, epsilon one हमारे पास, ठीक है जी, two a d x upon x minus a का स्क्वायर। ठीक है, ये हमारे पास हो गया। बच्चों पीछे थोड़ा सा ना आपको बैकग्राउंड में थोड़ा नॉइज सुन रहा होगा बच्चों का, उसको थोड़ा इग्नोर करना, ठीक है, क्योंकि आज छुट्टी है, आप सभी को पता है दशहरा है, ठीक है, दशहरा है तो बच्चे छुट्टी स्कूल की, तो बच्चे यहाँ पे खेलते हैं तो उनकी आवाज़ आती है थोड़ी बहुत, ठीक है, तो उसको थोड़ा इग्नोर करना। हमारा जो मेन काम है, मेन टारगेट है, मेन फोकस है, वो यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है जी। कहते हैं ना, ए सक्सेस एक तुझ पे फोकस करके मैंने सारी दुनिया को ब्लर कर दिया, तो उस दुनिया को ब्लर कर दो, अपनी दुनिया को यहाँ पे बसा दो, ठीक है। देखो आप, ये हमारे पास है जी। अब हमें करना है इस integral को सोल्व। इस integral को सोल्व करेंगे तो लीनियर फैक्टर की पावर टू है, तो इसको हमारे पास आंसर क्या आएगा, limit epsilon one tends to zero positive, और इसका आंसर हमारे पास आता है एक्स माइनस ए की पावर ऊपर जाएगा तो माइनस टू प्लस वन, तो माइनस वन आएगा हमारे पास और नीचे माइनस आएगा, तो माइनस के one upon x minus zero to a minus epsilon one, ठीक है जी, ये हमारे पास हो जाएगा। देखो कैसे किया मैंने, जो x माइनस ए का स्क्वायर था ना, इसको ऊपर ले गए माइनस टू, इंटीग्रेशन में क्या करते हैं, प्लस वन करते हैं और इसी से हम डिवाइड करते हैं, तो यहाँ से आएगा x माइनस ए की पावर माइनस वन और नीचे माइनस वन, तो माइनस वन ऊपर आ गया, ये नीचे आ गया हमारे पास, ठीक है, पॉजिटिव बन गया। अगर किसी को integral में प्रॉब्लम है तो आप देख सकते हो ऐसे।
वैसे इंटीग्रेशन आपको आना चाहिए, आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, ट्वेल्थ क्लास का इंटीग्रेशन आपको अच्छे से आना चाहिए, टिप्स पे होना चाहिए, ठीक है जी। सेम यहाँ से आएगा हमारे पास माइनस के वन अपॉन एक्स माइनस ए, और लिमिट हमारे पास ए प्लस एप्सिलॉन वन से two a, limit epsilon one tends to zero positive. यहाँ पे अपर लिमिट पुट करते हैं ए माइनस एप्सिलॉन वन, तो ए यहाँ पुट करेंगे तो ए से तो ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, माइनस एप्सिलॉन वन बचेगा, और एक माइनस ही है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा जी, प्लस हो जाएगा वन बाई एप्सिलॉन वन। ये बात हुई अपर लिमिट की। अब बात करेंगे लोअर लिमिट की। लोअर लिमिट की बात करते हैं तो हम क्या लगाते हैं, माइनस साइन, ठीक है जी। जीरो पुट करो यहाँ पे तो क्या बचेगा, माइनस ए बचेगा और माइनस ये है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो वन अपॉन ए बचेगा, ठीक है। Plus limit epsilon two tends to zero positive, two a put करते हैं यहाँ पे, टू ए पुट करेंगे तो ए बचेगा और माइनस ये है तो माइनस के वन अपॉन ए आएगा यहाँ से, ठीक है जी। ए प्लस एप्सिलॉन वन करेंगे तो ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, एप्सिलॉन वन बचेगा तो माइनस के वन अपॉन एप्सिलॉन वन, ठीक है। बट हमारे पास लोअर लिमिट पुट कर रहे हैं तो एक साइन माइनस का लगाते हैं, तो ये आंसर हमारे पास ये आ गया माइनस के one by A plus one by epsilon one. अब देखो यहाँ पे इसके वैल्यू पुट करते हैं जीरो, तो वन बाई जीरो क्या होता है, इन्फिनिटी। यहाँ पुट करेंगे इन्फिनिटी, तो यहाँ से आंसर क्या आएगा जी, इन्फिनिटी, ठीक है। तो देयरफॉर गिवन integral is divergent, जो गिवन integral है हमारे पास वो क्या हो जाता है जी, डाइवर्जेंट हो जाता है, ठीक है। जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। अब हमारे पास पार्ट नंबर थ्री, थर्ड पार्ट हमारे पास जीरो से वन log x dx, ठीक है जी। अब चेक करके ये बताओ यहाँ से कि किस पॉइंट को पुट करें कि हमारे पास जो आंसर है वो नॉट डिफाइंड बन जाए या पॉइंट ऑफ इन्फिनिटी बने। तो वन पुट करते हैं यहाँ से log वन, log वन की वैल्यू क्या होती है जी, जीरो होती है, हाँ जी। जीरो पुट करते हैं log जीरो, log जीरो क्या होता है, अनडिफाइंड होता है जी, ठीक है, नॉट डिफाइंड है। तो हमारे पास जो जीरो है, here zero is the only point ऑफ इन्फिनिटी, जो हमारे पास इन्फिनिटी बनाएगा वो यहाँ पे ओनली पॉइंट जीरो है, ठीक है, जीरो पॉइंट है तो इसके लिए हम काम कर सकते हैं। Therefore zero to one log x d x is equal to limit epsilon tends to zero positive. Epsilon use कर सकते हैं अब हम, क्योंकि हमारे पास सिंगल चीज़ है, फंक्शन एक ही है। हाँ जी, हमने लिमिट को ब्रेक नहीं किया है, एक ही पॉइंट पर डिसकंटिन्यूटी है, तो आप इसको एप्सिलॉन लिख सकते हो, आपकी चॉइस है, एप्सिलॉन वन लिख लो, एप्सिलॉन टू लिख लो, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ये हमारे पास है, किसकी वजह से आया ये, जीरो की वजह से आया जी, जीरो की वजह से आया है तो जीरो प्लस के एप्सिलॉन वन ऊपर one log x d x, ये हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन करना है, इसका इंटीग्रेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, लॉग एक्स का इंटीग्रेशन तो हमें पता नहीं, बट क्या करते हैं यहाँ से वन से मल्टीप्लाई करते हैं, वन से हाँ वन तो हमारे पास होता है यहाँ पे, तो इसको लिख सकते हैं वन इंटू लॉग एक्स। अब यहाँ पे यूज करेंगे हम इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स, तो लिमिट epsilon tends to zero positive, इसका इंटीग्रेशन करना है हमें, तो फर्स्ट फंक्शन तो as it is, integration of second, one का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा जी, एक्स आएगा, वो एक्स मैंने यहाँ लिख दिया। First as it is, integration of second minus के इंटीग्रेशन ऑफ फर्स्ट का डेरिवेटिव, फर्स्ट का डेरिवेटिव करेंगे तो वन बाई एक्स आएगा, और सेकंड का इंटीग्रेशन एक्स आएगा डी एक्स, ठीक है जी। यहाँ पे लिमिट लगाना चाहो तो आप लिमिट लगा सकते हो, यहाँ पे लिमिट क्या बनेगी, जीरो प्लस एप्सिलॉन वन से वन, और ये भी हमारे पास जीरो प्लस एप्सिलॉन वन से वन। अब देखो एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से क्या बचेगा हमारे पास, limit epsilon tends to zero positive x log x की पावर, इसको एप्सिलॉन वन लिख दूँ, जीरो प्लस एप्सिलॉन वन है तो एप्सिलॉन वन लिख सकते हैं हम इसको, वन माइनस के एक्स एक्स कैंसिल आउट हुआ, बचा क्या, वन बचा, और वन का इंटीग्रेशन क्या होता है जी, एक्स होता है, तो यहाँ से एक्स आएगा, और लिमिट एप्सिलॉन वन से वन, ये हमारे पास है। लिमिट epsilon tends to zero positive, इसको सोल्व आउट करते हैं, तो यहाँ पे वन पुट करते हैं हम, तो वन पुट करेंगे one into log one, log one क्या होता है जी, जीरो, फिर minus epsilon one log epsilon one, ठीक है, इतना काम हो गया यहाँ से। हाँ जी, माइनस, अब यहाँ पे वन पुट करते हैं तो वन आएगा, फिर माइनस लगाते हैं हम, ठीक है, एक माइनस बाहर है तो प्लस का ये बनेगा हमारे पास एप्सिलॉन वन, ठीक है जी, हो गया इतना काम। हाँ जी, इतना काम हमारे पास हो गया। अब यहाँ पे लिमिट पुट करते हैं, लिमिट पुट करते हैं ये, तो यहाँ पे पुट करेंगे जीरो बनेगा, यहाँ पुट करेंगे इन्फिनिटी बनेगा, तो जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म बन गया हमारे पास। उस फॉर्म को हमें सोल्व आउट करना है, तो उसको क्या करेंगे हम, एल हॉस्पिटल रूल की हेल्प से सोल्व करेंगे, ठीक है। इसको हम नीचे ले, ले जाएंगे वन अपॉन एप्सिलॉन वन, तो हमारे पास फॉर्म बन जाएगी इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म। तो एल हॉस्पिटल रूल की हेल्प से इसको सोल्व आउट करेंगे तो हमारे पास जो इसका आंसर बनेगा वो आंसर हमारे पास क्या बनेगा, zero minus zero minus one plus, यहाँ पुट करेंगे तो जीरो, तो इसका फाइनल आंसर हमारे पास क्या बनता है, माइनस के वन बनता है, ठीक है जी। आप इसको सोल्व आउट कर सकते हो, बिल्कुल आसान है। अगर किसी को प्रॉब्लम आती है कि हम इनडिटर्मिनेट फॉर्म को सोल्व आउट कैसे करते हैं, तो आप हमारे चैनल पे जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट बनी होगी इनडिटर्मिनेट फॉर्म के नाम से, ठीक है जी। उसके अंदर जितने भी लेक्चर्स हैं वे सभी आप देख लेना अच्छे से, तो आपको हर टाइप की इनडिटर्मिनेट फॉर्म को सोल्व करना आ जाएगा। वैसे तो आप कर चुके हो सेकेंड ईयर के अंदर, ठीक है जी, बट फिर भी कोई बात नहीं, हो जाता है, एक साल हो गया आपको पढ़े हुए, भूल जाते हैं बच्चे, तो आप रिवाइज कर सकते हो वहाँ से, ठीक है। तो zero minus zero minus one plus zero, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, माइनस वन आ गया, और माइनस वन क्या है, एक फाइनाइट नंबर है। तो therefore given integral converges to minus one. तो गिवन integral क्या करता है जी, माइनस वन को कन्वर्ज करता है, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए इसको, फिर नेक्स्ट पार्ट करते हैं इसका, एक पार्ट और करेंगे, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा वो क्वेश्चन बिल्कुल सेम ऐसा ही है जैसे सेकंड क्वेश्चन किया हमने, तो वो क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ। फिर तीन, तीन पार्ट होंगे उसके अंदर, तीन चार पार्ट सेम ऐसे ही, जैसे हमने इसके अंदर काम किया सेम काम उसके अंदर करना है, ठीक है। बस शर्त ये है कि आपको इंटीग्रेशन सोल्व करना आना चाहिए, इंटीग्रेशन सोल्व कैसे करते हैं वो बिल्कुल आसान चीज़ है। अगर आपने ट्वेल्थ क्लास को अच्छे से पढ़ा है तो आसान है वो चीज़ें। टेन थीटा डी थीटा अगर नहीं याद है तो आप उस टेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में जाकर के उसको रिवाइज कर लीजिए थोड़ा सा, ठीक है, हो जाएगा। देखो अब, अब यहाँ से जीरो पुट करते हैं यहाँ पे, तो टेन जीरो क्या होता है जी, जीरो होता है, क्योंकि साइन बटे कोस होता है, साइन जीरो वैल्यू जीरो होती है, तो ये जीरो बनेगा। पाई बाई टू पुट करते हैं, टेन पाई बाई टू हमारे पास क्या होता है जी, नीचे कोस है, कोस पाई बाई टू क्या बन गया, कोस मतलब क्या, नीचे टेन को लिख सकते हैं हम साइन थीटा बटे कोस थीटा, नीचे कोस है और कोस पाई बाई टू क्या होता है जी, जीरो, और वन बाई जीरो क्या बनेगा, इन्फिनिटी। तो यहाँ पे जो इन्फिनिटी का पॉइंट है वो क्या है जी, पाई बाई टू, ठीक है। Here pi by two is the only point of infinity, ये हमारे पास ओनली पॉइंट ऑफ इन्फिनिटी है। तो therefore zero to pi by two tan theta d theta, इसको हम लिख सकते हैं limit epsilon tends to zero positive जीरो से ये पॉइंट है तो पाई बाई टू माइनस के अपसाइलन वन, अपसाइलन सॉरी हम अपसाइलन लेके चले हैं, और टेन थीटा डी थीटा। अब टेन थीटा का इंटीग्रेशन हमारे पास क्या होता है जी, इंटीग्रेशन इसके हमारे पास दो थे, एक कोस की फॉर्म में, एक सेक की फॉर्म में, ठीक है। तो सेक की फॉर्म में हमारे पास इंटीग्रेशन क्या बनता है, लॉग ऑफ सेक थीटा, ठीक है जी, और लिमिट हमारे पास जीरो से पाई बाई टू माइनस के अपसाइलन, ठीक है। कोस के फॉर्म में लिखते हैं तो फिर माइनस बाहर लगाते हैं, राइट। और ये आता कैसे है, सब्स्टिट्यूशन मेथड की हेल्प से। Sine theta upon cos theta है, कोस थीटा और टी पुट करेंगे, साइन थीटा गायब हो जाएगा, तो वहाँ से हमारे पास ये चीज़ आती है। तो अब हमारे पास लिमिट अब साइलेंट टेंड्स टू जीरो पॉजिटिव, अब ये पुट करते हैं log of secant pi by two minus के एप्सिलॉन, ठीक है जी, log of secant pi by two minus के एप्सिलॉन, और यहाँ पे पुट करेंगे जीरो को, और सिकेंट जीरो की वैल्यू क्या होती है, सिकेंट वैसे क्या होता है वन बाई कोस थीटा, ठीक है जी, और कोस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, तो सिकेंट जीरो की वैल्यू क्या होगी जी, वन होगी, तो हमारे पास यहाँ से क्या आएगा, लॉग वन आएगा, ठीक है। लिमिट अब साइलेंट टेंड्स टू जीरो पॉजिटिव, अब log of secant pi by two minus theta है, pi by two minus theta, pi by two पे क्वाड्रेंट चेंज होता है एंगल, ठीक है जी, तो हमारे पास सॉरी फंक्शन चेंज होता है, मैं क्या बोल गया, सिकेंट है तो सिकेंट का क्या बन जाएगा जी, कोसिकेंट अब साइलन, ठीक है, ये बना हमारे पास, ठीक है जी। और ये वैल्यू क्या होती है, लॉग वन की वैल्यू जीरो, तो हमारे पास अब यहाँ पे अगर हम पुट करते हैं इसके अंदर, अब साइलन की वैल्यू को लिमिट पुट करते हैं यहाँ पे, कोस जीरो, कोस एक्स जीरो, और कोस एक्स जीरो क्या होता है, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, और कोस एक्स क्या होता है, वन बाई को वन बाई साइन होता है, तो नीचे वन बाई जीरो बनेगा तो क्या बनेगा जी, ये इन्फिनिटी बनेगा, हाँ जी इन्फिनिटी, ठीक है जी। तो इसको लिख सकते हैं therefore given integral is divergent, जो गिवन integral हमारे पास वो क्या करता है जी, डाइवर्ज करता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है वो कंप्लीट होता है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो क्वेश्चन बिल्कुल सेम ऐसा ही क्वेश्चन दे रखा है, वो क्वेश्चन आप खुद ट्राई करोगे, उसके दो तीन पार्ट है, ठीक है जी, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। फिर भी आपको अगर डाउट रहता है कहीं पे उस क्वेश्चन के अंदर तो आप हमारे Telegram group के अंदर जुड़ करके वहाँ पे डिस्कस कर सकते हो, ठीक है जी। तो मिलते फिर जल्दी नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.